तो वल्कम बैक अब्रिवन यह हमारे दोस्ट धनाजय वस्थी इन्होंने अभी लेटेस जिम जॉइन किया है पर इनकी जो सबसे बड़ी इश्यू है इनका वजन तकरीवन पच्पन किलो है इन्होंने जिस जुइन किया दिकत यह है कि इनके सरीर में बहुत ज्यादा मसल भी लूज कर पाएं तो इस वीडियो में तीन सिंपल स्टेप्स के बात करूंगा जहां पर आपकी डाइट वॉक आउट शीट क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे आप उस मस्कुलर फेस तक पहुंचोंगे इस चरबी को लूज करके साथ में नहीं मसल्स बिल्ड कर तो चलते ह कि रिक्रिकी रिक्वार्मेंट से ज्यादा खार वो फूट बॉड़ी सिर्फ फ्लश करें सरीर नहीं लगेगा तो सबसे पहले आप ट्रेनिंग पर ध्यान दें आप जिम जॉइंग करें अगर जिम कर रहें तो अपनी बॉड़ी को कुश करें कोई भी टेक्निक यूज करे तो अल्टिमेटली आपका मसल मास बढ़ेगा और आपकी साइस बढ़ें और उसके साथ ही अब बात करें डाइट लोग कहतें कि विया आपको स्कीनी टू मस्कुलर बना है तो आपको अपने टेफशिप में खाना पढ़ाईगा तो आपको अब बहुत लीन रहें ताकि पे पोड़ी मेल और प्रोटीन मेल में कर्वोहड़ेट ज़रूर अच्छे आमांट ने है तो आपके दूसरे सबसे इंपोर्टें इस्टेप होने वाला है वह होने आपका इंटर्नल है इसमें सबसे पहले हम प्राइटाइज करेंगा आपके मेटाबॉलिक रेट और आपके अ और जिसकी वीडियो खोलो उसमें कैलरी डफशेट काम खाना खाओ लो कैलरीज फूट काओ लीन रहोगे अरे अपना अगर मेटाबॉलिक रेट ही बढ़ा दो तो कम खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़े मेटाबॉलिक रेट बढ़ाने के लिए दो सबसे ज़रूरी अगर आप सुबह उठते ही अगर से कंश्यूम करें तो सबसे बेस फायदा देगा दूसरी है आपकी काडियो आपके ओर रूटीन में हलका फुलका काडियो होना चाहिए अगर स्प्रिंटिंग हो पाए तो आपको सबसे ज़्याद असिस करेगा बात करें टेस्टेस्ट्र के पीछे जाना चाहिए और उसमें भी सबसे जरूरी चीज है अपने स्ट्रेस हॉर्मोन को नीचे करना अगर कोडिसल ऊपर है तो आपका इंसलिन आपका यूमन ग्रूथ हॉर्मोन आपका टेस्टेस्ट्रॉन ये सारी चीज़े खुद बग खुद नीचे आ जाएंग तो सबसे पहले इसल को काउंटर करने के लिए अच्छे समय से सूएं समय से उठें चाह वाक आउट कर क्लीन डाइट लें पर मैदा और चीनी जैसी चीज़े कम रहें थिल उतनी भैतर नहीं है तो आप स्टबन फैट कभी बोन नहीं कर पाऊंगे नहीं समझते हैं अगर आपक कितना भी मनों तावर्तों ट्रेनिंग करने जो अट दी एंड मसल बिल्ड करके देता तो आप सप्लिमेंट जैसे की अलारजिनीन वगारा यूज कर सकते जो आपके फ्लो को बहतर करता है जो आपकी हार्ट हेल्थ की इंप्रूब्मेंट करता है आप वाइटमीन सी जैसी च मैं कॉमेंट बॉक्स में आपके डाउट्स क्लियर कर दूगा अब चलते हैं सीधा इंपॉर्टन स्टेप पे और सबसे इंपॉर्टन स्टेप है पेशिंस मेरे बिगनर भाई चाहते की सारा रिजल्ट जल्दी जल्दी मिल जाए तरभी भी कम हो जाए मसल भी जाद आ आ ज करना भूल जाओ आप कौन से तेल में किस ब्रांड का खाना खा रहे हैं इसका परफेक्ट न्यूट्रियन कंट्रिंट आपको पता ही नहीं क्यूंकि आप एक बिगनर हो आए दिन मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं जो कहते हैं मुझे फैट लॉस करना था एक हजार कैलरी पे मैं खाना खा रहा था मैं एकदम केकड़ा हो गया हूँ एक एक एसा प्रोसेस है जहां पर मसल बिल्ड करना सबसे बड़ी प्रायटी है एक बार अगरा मसल बिल्ड कर लिए तो आप औरों से ज्यादा कैलरीज बॉन करोगे सेम एक्सराइस को करते हुए अल्टिमेटली जैसे ही कहा जाता है कि बहुत बहुत बढ़िया नहीं है पर सच में अगर चाहते हो कि ऐसी कुछ फीजीक रहे है या हमसे बहतर करो मेरी बागवान से परातना है कि मुझसे बहतर करो यह इतनी सरलता से नहीं मिलेगी भाई आपको समय देना पड़ेगा च्छे महीना आठ म कुछ नहीं इंफर्मेशन के साथ